Good morning everyone, myself Dipal Shah. आज हम सीखेंगे चैप्टर 16 suno kahani kaho kahani। ये आपकी रचनात्मक व्याकरण बुक में पेज नंबर 64 पे है। ओके, लेट्स स्टार्ट। ये कहानी है जो एक चिड़िया और बंदर की कहानी है। ओके, आपको कहानी कौन सुनाता है? आपके दादा दादी, है ना, मतलब जो बड़े हैं आपसे वो आपको कहानी सुनाते हैं। तो कहानी कैसी लगती है आपको सुनने में? अच्छी लगती है ना, और एक मैसेज मिलता है कहानी से। ओके, तो हम यहाँ एक चिड़िया और बंदर की कहानी सुनने जा रहे हैं। एक पेड़ पर चिड़िया का घोंसला था। देखो यहाँ दिखाया गया है, पेड़ है, घोंसला है और चिड़िया है। तो एक पेड़ पे एक चिड़िया का घोंसला था। जब वह दाना चुगने जाती तब बंदर उसका घोंसला खराब कर देता। ये जो बंदर होता था वो क्या करता था, उसका घोंसला खराब कर देता। मतलब चिड़िया इस घोंसले में रहती थी तो बंदर उसका घोंसला खराब कर देता था। तो अगर आपका घर कोई तोड़ दे तो आपको कितनी मुश्किलें होती है ना, तो ऐसा काम नहीं करना चाहिए। चिड़िया ने बंदर से पूछा तो वो झगड़ा करने लगा। उसने कहा, मैंने घोंसला नहीं तोड़ा है। फिर चिड़िया ने एक दिन बंदर से बात की तो बंदर ने क्या कहा कि मैंने घोंसला नहीं तोड़ा है। फिर एक दिन क्या हुआ, बारिश हुई तो बारिश में भीगने से बंदर बीमार पड़ गया। देखो यहाँ दिखाया गया है बंदर कैसे हो गया, बीमार हो। तो चिड़िया ने क्या किया, उसको हेल्प ही होगी कि उसके साथ बुरा व्यवहार किया होगा, है ना। देखते हैं। तब चिड़िया अपनी छोटी सी चोंच में उसके लिए खाना लाने लगी। बंदर धीरे धीरे ठीक हो गया। तो देखो बंदर क्या करता था, चिड़िया का घोंसला तोड़ देता था, मतलब चिड़िया का हाउस तोड़ देता था। तो चिड़िया ने क्या किया, उसके साथ बुरा व्यवहार नहीं किया और उसने बंदर को हेल्प की और वो क्या लाने लगी, उसके लिए खाना लाने लगी और बंदर को ठीक किया उसने। बंदर ने चिड़िया से माफ़ी मांगी। अब वे दोनों दोस्त बन गए। तो हमें क्या करना चाहिए, अच्छे दोस्त बनाने चाहिए। तो अच्छे दोस्त कैसे बनाएंगे? कोई हमारे साथ खराब व्यवहार करे तो हमें उसके साथ बुरा व्यवहार नहीं करना चाहिए, हमें अच्छा व्यवहार ही करना चाहिए। ओके, समझ में आ रहा है मैं क्या कहना चाहती हूँ? यहाँ टेक्स्ट बुक में पेज नंबर 65 पे आपको दूसरी स्टोरी दी गई है, उसको आपको ऑर्डर वाइज लिखना है। मतलब यहाँ सर्कल दिया है, उसमें आपको 1 2 3 4 ऑर्डर लिखना है। ओके, Understand? Thank you.